नमस्कार प्यारे किसान भाईयों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं गेहूं की रिसर्चेवल वराइटी DBW 303 के बारे में जो हमारे किसान भाईयों को 6 वीगे में 25-25 कुंटल का उत्पादन देती है प्यारे किसान भाईयों आपसे एक निवेदन है वीडियो को पूरा जानकारी के लिए पूरा देखें जिससे आपको बहतर जानकारी मिल सके चलिए शुरू करते हैं DBW 303 या करणवैशनवी या स्रीराम सूपर 303 ये एक रिसेर्चेवल वेराइटी है तो दोस्तों इसकी बुवाई का समय है 25 अक्टूबर से 25 नमंबर के मद्धे आप इसकी बुवाई कर सकते हैं यदि बात करें बीज की मात्रा की 36 किलोग्राम से 40 किलोग्राम प्रती एकड की दर से आप बीज की मात्रा ले सकते हैं और बुवाई करते समय आप हमेशा ध्यान रखिए कि बीज को जमीन के अंदर 3-4 सेंटीमीटर तक ही बोया जाना चाहिए बीज के लिए उचित नमी उचित वायू उचित प्रकास इस गहराई पर मिलता है जिससे जर्मीनेशन बहुत अच्छा आता है यदि बात करें इस बरैटी में सिचाई की तो सामाने तोर पर इसे 3-4 पानियों की आवस्चकता होती है किनी परिस्तिति में जब थोड़ा सा टेंपरेचर हाई हो जाए या फिर बारिस बगरा बीच में ना हो तो फिर पांच पानी तक भी यह जो है सिचाई मांगता है यदि बात करें इसके छेतर की तो उत्तर प्रदेश के साथ साथ हरियाना, पंजाब, उत्राखंड, MP और साथ में देश के अलग-अलग भाग इसके लिए उप्युक्त माने जाते हैं अबधी की बात करें तो यह 145 दिन में पकड़ के तयार हो जाती है और यह हमें 145 दिन में अपना उत्तर पादन दे देती है इस बैराइटी का उत्तर बहुत ही अच्छा है 28 कुंटल पृति एकड़ की दर से हमें उत्तर देती है साथ में बसा कार्वाइडरेटरस बगरा होते ही है तो इसलिए ये स्वास्ते के दरिश्टी कौन से भी सर्वत्तम बेराइटियों में से एक है किशान भाईयो इस किसम से संबंदिज जो जानकारिया थी मैंने आपके सम्मुक प्रस्तुत की है आपको पसंद आई हूँ तो प्लीज हमारे इस वीडियो को लाइक करें और कोई पूछताच करनी हो तो कमेंट सेक्षन आपके लिए खुला है अधिक जानकारी के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल टेक्निकल फार्मिंग यान को सब्सक्राइब कर सकते हैं तो दोस्तो आज के वीडियो में के वल इतना ही नमस्कार